आज मैं आपके सामने श्री हरिवन श्राय बच्चन की कवीता के कुछ हिस्से पढ़के सुनाने वाली हूँ और जैसा मैंने उसका अर्थ लिया है वो आपको समझाती है ठीक है इसमें से एक लिया है मैंने मदिर्याले जाने को निकला घर से चलता है पीने वाला किस पत से जाऊं असमंजस में है वह भोला भाला अलग अलग पत बतलाते सब पर मैं यह बतलाता हूं राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मदुशाला इसका साधारन सा अर्थ है कि जब आपको कहीं जाना हूं तो किस रास्ते से जाऊं इस बारे में तो परिशानी होती है तो मदिर्याले का अर्थ यहां पर शाब्दिक अर्थ लिया जाए तो उसका अर्थ होता है बार या पब तो कहां पर है यह वो ढूण रहा है कि किधर है पास में सबसे वहां वो चला जाए पर मैंने जो इसका अर्थ समझा है वह है कि जो साधारन मनुश्य है वह इश्वर को या मोक्ष को प्राप्त करना चाहता है पर वो किस तरह से उसको प्राप्त करें, वहां तक कैसे जा पाए, इस असमंजस में या इस दुविधा में वो हमेशा रहता है तो लोग क्या होते हैं, अलग अलग पथ बतलाते सब, लेकिन मैं बतलाता हूँ लोग अलग अलग बताते हैं तुम जैनी हो जाओ तुम हिंदू हो जाओ तुम मुसलमान हो जाओ तुम सिख्ध हो जाओ तुम कृश्यन हो जाओ तुमको गौड मिल जाएगा तुमको अल्ला मिल जाएगा तुमको इश्वर मिल जाएगा पर जैसा की कवी ने कहा है मैं अलग अलग पत्थ बतलाते सब लेकिन मैं बतलाता हूँ राह पकड़ तू एक चला चल पा जाएगा मदुशाला कोई भी एक रास्ता चुन लो किसी भी धर्म में किसी भी धर्म की किताब में ये नहीं लिखा है कि हमें अलग-अलग रहना है या हम एक नहीं है ये सब मोक्ष को प्राप्त करने के तरीके हैं किसी भी धर्म का अनुसरन करिए उस पे चलिए और आपका अंतिम उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ती यहाँ पर मैं उसका फिर एक अर्च बताऊंगी इंसानियत की प्राप्ती करना होता है राह पकड़ तु एक चला चल पाजाएगा मधुशाला लाल सुरा की धार लपट सी कहन से देना जौला फेनिल मदिरा है मत इसको कहन देना उरका चाला इतनी तेज है मदिरा लाल लपट जैसे लपटें उठ रही होती है उस तरह की है और अगर इसे गरम गरम पियोगे तो मूँ जल सकता है तो तुम इसे अपने हरदय में पड़ा हुआ चाला मत समझ लेना दर्द नशा है इस मदिरा का विगत स्मरतियां साकी है पीड़ा में आनंद जिसे हो आये मेरी मदुशाला बहुत सीधा सा आर्थ है कि लाल रंकी दिख रही है और अगर जल्दी पीलोगे तो जल जाएगा और इसमें जो पिछले जो सारी दुख है उनका जो नशा है वो जो है ऐसा लगता है वो साकी बन गई है जो पिला रहा है विगत स्मृतियां साकी है दर्दनशा है इस मदिरा का और जिसे पीड़ा में है आनंद वो ही मेरी मदुशाला में आए ये कवी की कवीता है मैंने जो इसका आर्थ लिया है वो ये है कि जो दिख रहा है वो जिरूरी नहीं है वैसा ही हो तुम्हारे पिछले अनुभाव जिंदगी के जो है जो विगत स्मृतियां रही है तुम सिस्टम से बाकी चीजों से परिशान हो उन चीजों को परिशान हो के उन चीजों को उन परिशानियों को अपना हतियार बनाओ अपनी हिम्मत बनाओ दर्द नशा है जिस मदिरा का और जिसे पीडा में आनंद हो जिसको सहन करने की शक्ती हो वो ही आए और मेरे साथ आगे चले चाहे वो देशवक्ती का काम हो चाहे वो पढ़ाई का काम हो या जो भी काम हो पर जो पिछली चीज़ों को भूल कर आगे बढ़ना चाहता हो जिसको दर्द को भी सहन करने की जिसको पीडा में आनंदा आ रहा हो जिसको मालूम है कि ये मैंने जो लक्ष लिया है उससे मुझे कठनाई होगी मुझे उसको पूरा करने में कई सारी कठनाईयां आ सकती है उन सब को जानते हुए जो मेरे साथ आएगा वह अपने लक्ष तक जरूर पहुँचेगा धर्म ग्रंत सब जला चुकी हैं जिसके अंतर की जुआला मंदिर मस्जित गिरजे सब को तोड़ चुका हो मतवाला पंडित मुमिन पादरियों के फंदों को जो काट चुका कर सकती है आज उसी का स्वागत मेरी मदुशाला आज मैं जब आपको बता रही हूँ ये सब बातें तो पुलवामा में अटेक हुआ है आप सब को मालुम है अब यहां पर क्या हो रहा है कई कारणों से लोग एक दूसरे को लड़वा रहे हैं कुछ हिंदू हो जाते हैं कुछ मुसलिम हो जाते हैं राजनितिक हो जाते हैं और आपस में एक दूसरे को लड़वा कर जो हमारा में अदेश है कि हमें मानावता को हांसिल करना है उस सक पक हम पहुंच नहीं पा रहे हैं तो तुबिश का खहना ऐसा है कि जो सब इन सब बंधनों को धर्म गृंद को जो जला चुकी हो जिसके अंतर की जो अपने अंदर के इन बंधनों से चूट चुका है जो अपने अंदर मौझूद सामाजिक इन बंधनों से कि मैं हिंदू हूँ, तुम मुसल्मान हो, तुम कृष्षिन हो इन सब चीजों से जो छूट चुका है, जो अपने मन की जो मान्यताएं है कि मंदिर ठीक है या मजजिर ठीक है, उनको भी जो छोड़ चुका है और जो अपने धर्म के गुरु हैं, उनके जो वो बंधन डालते हैं कि तुम्हें ये करना ऐसा ही चाहिए, ये करना अलाउड नहीं है इन सब को जो छोड़ चुका है, उसी का मेरी मधुशाला देश प्रेम के लिए या किस चीज के लिए भी स्वागत करती हो, जो इस जातपात के बंधन को काट कर ऊपर आ चुका है उसी का मेरी मधुशाला स्वागत करती है और सिर्फ वो ही अपने लक्षे को प्राप्त कर सकता है एक बरस में एक बार ही जगती है होली कीजवाला, एक बार ही लगती जलती दीपो की माला दुनिया वालों किन्ट किसे दिन आकर देखो मदिराले में, दिन में होली, राध, दिवाली, रोज मनाती मदुशाला अब यहां तो बहुती सीधा आर्थ है इसका कि सारी दुनिया जो है एक तेवहार एक दिन मनाती है या दो दिन मनाती है पर मंदिराले में रोज शाम को पीने वाले खटा होते हैं मस्ती करते हैं शोर गुल होता है हसी मजाक होता है तो यहां बाराहा मैंने तियोहार का मौसम रहता है पर क्यों नहीं हम इसे ऐसा समझ सकते हैं कि आज के जमाने में आप भी शहिए सब मुझसे सहमत होंगे कि हम जब 26 जिन्वरी या 15 अगस्त आता है तो हम उस दिन बहुत देशभक्ती निकाल लेते हैं अपने जंडे प्रेस करके लगा देते हैं सफेद औरेंज और ग्रीन कलर के कपड़े पहन लेते हैं फिल्मी गाने बजने लग जाते हैं देशभक्ती वाले तो हम यह तेवहार जो है वो एक ही दिन क्यों मनाते हैं और जेशब्गति का ते वहार तो हम 12 मैंने मनाच सकते हैं जैसे मदुषालिय में पीने वाले जो रोज मस्ती करते हैं वैसे हम अपने देश। बहुति के अपने उद्देश को रोज क्यों नहीं 12 मैने क्यों नहीं बना सकते हैं मुसल्मान और हिंदू हैं दो एक मगर उनका प्याला एक मगर उनका मदिराले एक मगर उनकी हाला दोनों रहते एक में जब तक मजजद मंदिर में जाते बैर बढ़ाते मंदिर मजजद मेल कराती मधुशाला कितनी बढ़िया बात कही है उनोंने अगर हम ही हम है तो क्या हम है तुम ही तुम हो तो क्या तुम हो अगर हम लोग मिलके नहीं चल सकते हैं हम एक देश के रहने वाले हैं अगर हम आपस में समझाता करके एक दूसरों के विचारों का सम्मान करके हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं तो हमारी क्या हुननती है हम कहां तक इंसानियत के पास पहुंचे हैं मुसल्मान और हिंदू जब तक अलग-अलग रहते हैं वो आपस में जगड़ा करते हैं पर जब शाम को मदिरा ले में जाते हैं और प्याला अपना लेके पीते हैं तब उन्हें ये नहीं मालूम रहता है कि वो हिंदू ने बनाई है या मुसलिम ने बनाई है वो एक हो जाते हैं उसी तरह हम सारे लोग हिंदू, मुसलिम, सिख, इसाई न होके क्यों नहीं हिंदूस्तानी हो जाते हैं और आपस में मिलाप कर लेते हैं बस आज के लिए इतना ही टैंक यू